Hello everyone, welcome back to the Pharmacy India. अगर आप NIPER एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो होने वाला है आपके लिए। इसके अंदर हम लोग chemical test for carbohydrate discuss करने वाले हैं। NIPER एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये आपका टॉपिक है बायोकेमिस्ट्री से, जिसके अंदर आपको ये पता होना चाहिए कि सारे के सारे कार्बोहाइड्रेट्स के लिए कौन-कौन से पर्टिकुलर आपके टेस्ट होते हैं, उनके अंदर क्या-क्या रिएजेंट इस्तेमाल होता है और ऑब्जर्वेशन में आपको क्या-क्या देखने के लिए मिलेगा। आज के इस वीडियो में ये सारी चीजें मैं डिस्कस करूंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से आपके Chemical Test होते हैं कार्बोहाइड्रेट के लिए। बेसिकली अगर देखा जाए तो आपके पास सात से आठ ये टोटल टेस्ट है। सबसे पहला जो टेस्ट है वो है बारफोएट्स टेस्ट। अब याद रखना इनके अंदर रिएजेंट क्या-क्या इस्तेमाल हुए हैं, वहां से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो बारफोएट टेस्ट के अंदर आप neutral copper acetate, neutral copper acetate in acetic acid के अंदर इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, जिसको दो से तीन मिनट के लिए बॉईल किया जाता है। और इसके बाद ऑब्जर्वेशन में आपको रेड पीपीटी मिलेगा, जो टेस्ट ट्यूब होता है उसके बिल्कुल बॉटम में। किसके लिए परफॉर्म किया जाता है? ये एक ऐसा टेस्ट है जो कि, अ, जो मोनोसेक्राइड होते हैं, मोनोसेक्राइड होते हैं उनको डाइसेक्राइड से, डाइसेक्राइड से डिस्टिंग्विश करने के लिए किया जाएगा, ठीक है। जैसे आपको दो चीजें दे दी जाएंगी, उसके बाद आपसे कहा जाएगा कि आपको मोनोसेक्राइड को डाइसेक्राइड से अलग करना है, तो आप बारफोएट टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा मेरे पास टेस्ट जो है दैट इज बेनेडिक्ट टेस्ट, जिसके अंदर आप इस्तेमाल करेंगे C U S O four, copper sulphate plus sodium carbonate and sodium citrate. इसके बाद यहाँ पर जो आपको ऑब्जर्वेशन में देखने के लिए मिलेगा वो है ऑरेंज रेड या फिर ब्रिक रेड कलर के पीपीटी। किसके लिए किया जाता है ये जो टेस्ट है? ये आपके सारे रिड्यूसिंग शुगर्स के लिए परफॉर्म किया जाता है। इसी की तरह एक और टेस्ट मेरे पास है, वो है फेलिंग टेस्ट। फेलिंग टेस्ट जिसके अंदर दो सॉल्यूशंस लेते हैं, Fehling solution A then Fehling solution B. अब इसमें येलो रेड पीपीटीज आपको मिलते हैं। ये टेस्ट भी रिड्यूसिंग शुगर के लिए ही किया जाएगा। नेक्स्ट जो टेस्ट है वो एक इकलौता ऐसा टेस्ट है जो सारे कार्बोहाइड्रेट्स के लिए परफॉर्म किया जाता है, जिसका नाम है मोलिश टेस्ट। मोलिश टेस्ट याद रखना, देखो सवाल कैसे पूछे जाते हैं, सवाल आपको इन्फ्लुएंसेस के थ्रू भी दिया जाएगा कि आपसे कहा जाएगा एक ऐसा, ऐसा टेस्ट बताइए जो कि सारे कार्बोहाइड्रेट्स के लिए परफॉर्म किया जाता है, या फिर, या फिर आपसे, आ, आ, क्वेश्चन में दिया जाएगा, आपको रिएजेंट दे देंगे, रिएजेंट के बाद आपसे पूछेंगे कि ये कौन से टेस्ट का रिएजेंट है, या फिर आपको टेस्ट का नाम दे देंगे, रिएजेंट पूछा जाएगा। तो कैसे भी सवाल बन सकते हैं। नेक्स्ट जो टेस्ट है वो है मोलिश टेस्ट, जिसके अंदर आप अल्फा नेफ्थेनॉल एंड इसी के साथ ही साथ C two H five O H का इस्तेमाल करेंगे। पर्पल रेड रिंग्स मिलते हैं जहां पर ये दोनों लिक्विड का जंक्शन होता है।
ठीक है, दोनों लिक्विड्स का जंक्शन होता है। किसके लिए? सारे कार्बोहाइड्रेट के लिए परफॉर्म किया जाता है ये टेस्ट। नेक्स्ट जो टेस्ट हमारे पास है that is Sahli Van Hoff test, जिसके अंदर आप रिसोर्सिनॉल एचसीएल के अंदर इस्तेमाल करते हैं एज अ रिएजेंट। इसमें रेड कलर के कॉम्प्लेक्सेस आपको देखने के लिए मिलते हैं और ये ऐसा टेस्ट है जिसके अंदर आप एल्डोजेस एंड कीटोजेस को, एल्डोजेस एंड कीटोजेस को डिस्टिंग्विश करने के लिए करते हैं। एल्डोजेस एंड कीटोजेस जानते ही होंगे आप, जिसके अंदर एल्डिहाइड ग्रुप पाया जाता है वो एल्डोजेस, जिसके अंदर कीटो ग्रुप पाया जाता है वो कीटोजेस। तो उन दोनों के बीच में डिस्टिंग्विश करने के लिए आप ये सैली वैन हॉफ टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। देन हमारे पास आता है टॉमर्स टेस्ट, जिसमें टॉमर्स रिएजेंट का इस्तेमाल होता है। रेड या फिर येलो कलर के पीपीटीज आपको देखने के लिए मिलेंगे और ये भी एक ऐसा टेस्ट है जो कि रिड्यूसिंग शुगर के लिए परफॉर्म किया जाता है। ओसाजोन टेस्ट, स्टार मार्क बना लो, स्टार मार्क बना लो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ओसाजोन टेस्ट। ठीक है, ओसाजोन टेस्ट के रिएजेंट से भी सवाल पूछा जा सकता है। Phenyl hydrazine, phenyl hydrazine, sodium acetate plus acetic acid और इसी के साथ वाटर। ठीक है, इसका रिएजेंट इस्तेमाल करके हम ग्लूकोज, फ्रक्टोज, मैनोज इनके लिए परफॉर्म करते हैं ओसाजोन टेस्ट। क्या देखने के लिए मिलेगा इसमें? Greenish yellow, greenish yellow, uh, needle या फिर ब्रूमस्टिक के कुछ पीपीटी, uh, क्रिस्टल्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। नेक्स्ट इज आयोडीन टेस्ट, जिसके अंदर आप सस्पेंशन और सॉल्यूशन ऑफ पॉलीसेकेराइड्स लेते हैं और इसी के साथ एक से दो ड्रॉप ऑफ आयोडीन इसमें इस्तेमाल किया जाता है। ब्राउन वाइन कलर और डीप ब्लू कलर आपको दो चीजें यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। अब, अब केस ये बनता है, अगर वो टेस्ट, अगर उस सोल्यूशन के अंदर स्टार्च प्रेजेंट है, स्टार्च प्रेजेंट है तो आपको डीप ब्लू कलर देखने के लिए मिलेगा, और अगर उसके अंदर ग्लाइकोजन प्रेजेंट है, ग्लाइकोजन प्रेजेंट है तो आपको ब्राउन वाइन कलर देखने के लिए मिलता है। ठीक है, याद रखिएगा कैसे किया है। एक से दो ड्रॉप आयोडीन के और पॉलीसेकेराइड का सोल्यूशन दोनों को मिलाइए, मिलाने के बाद आपको दो चीजें देखने के लिए मिलेंगी। अगर उस सोल्यूशन के अंदर स्टार्च है तो आपको डीप ब्लू कलर देखने के लिए मिलेगा, अगर उसके अंदर ग्लाइकोजन है तो आपको ब्राउन, अ, वाइन कलर देखने के लिए मिलता है। ठीक है, यह है आयोडीन टेस्ट। और इसी के साथ यहीं तक समाप्त होते हैं आपके Chemical Test For Carbohydrates. यही थे इन सात आठ क्वे-, अ, जो टेस्ट है, यहीं से क्वेश्चन बनेंगे अगर आएँगे तो। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रख लीजिएगा। और इसी के साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।